जय श्री कृष्णा, राधे राधे, जय माता दी। हमारे चैनल Om Gyan Sagar में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं माँ शक्ति की आठवें दिन देवी शक्ति महागौरी स्वरूप की आराधना, पूजा, व्रत विधि, कहानी कैसे की जाती है। नवरात्रि के आठवें दिन देवी शक्ति महागौरी स्वरूप की आराधना की जाती है। इनकी पूजा से सुख समृद्धि प्राप्ति होती है। नवरात्रि में अष्टमी तिथि का विशेष महत्व माना गया है। इस दिन महागौरी की पूजा से समस्त प्रकार के दुखों का नाश हो जाता है। देवी सती ने पार्वती रूप में भगवान शिव को पति रूप में प्राप्त करने के लिए कठोर तपस्या की थी। एक बार भगवान भोलेनाथ ने पार्वती जी को कुछ कह दिया, जिससे देवी का मन आहत हो गया और पार्वती जी तपस्या में लीन हो गई। इस प्रकार वर्षों तक कठोर तपस्या करने के बाद जब पार्वती नहीं आई तो उनको खोजते हुए भगवान शिव उनके पास पहुँचे। वहां पहुंचकर माँ पार्वती को देखकर हैरान रह गई। पार्वती जी का रंग अत्यंत पूर्ण गौर्ण वर्ण का हो रहा था। उनकी छटा चांदनी के समान, सफेद फूस के समान उज्जवल दिखाई पड़ रही थी। उनके वस्त्र और आभूषण से प्रसन्न होकर भगवान शिव ने देवी उमा को गौर वर्ण का वरदान दे दिया। दूसरी कथा के अनुसार भगवान शिव के पति रूप में पाने के लिए देवी ने कठोर तपस्या की थी, जिससे उनका शरीर काला पड़ गया था। तपस्या से प्रसन्न होकर भगवान ने उन्हें स्वीकार कर लिया और शिवजी ने उनके शरीर को गंगा जल से धोते हैं, तब देवी बहुत ज़्यादा गोरी हो जाती है और तभी से इनका नाम गौरी पड़ा था। महागौरी रूप में देवी करुणामय, स्नेहमय, शांत और दिखती है। अष्टमी के दिन माँ अम्बे को महागौरी स्वरूप की पूजा होती है। इस दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान कर साफ कपड़े पहने, फिर माँ देवी दुर्गा की प्रतिमा को अच्छे वस्त्रों से सजाए, उन्हें फूल अर्पित करे, उनके पास घी का दीपक जलाए, दुर्गा सप्तमी का पाठ करे और दुर्गा के मंत्रोच्चार करे, दुर्गा जी के पंचामृत अर्पित करे, उन्हें पांच फल, किशमिश, सुपारी, पान, लौंग, इलायची आदि भी चढ़ाएं। प्रसाद स्वरूप माँ को मिष्टान अर्पित करें। इस दिन नारियल का भोग लगाना बहुत ही शुभ माना जाता है। जिन लोगों को इस दिन पारण करना होता है वह इस दिन कन्याओं का पूजन करे। घर में कन्याओं को पूरी और हलवे का प्रसाद भोग लगाए और उनका पैर छूकर आशीर्वाद ले।
माँ दुर्गा की तीसरी कहानी। एक सिंह काफ़ी भूखा था। जब वह भोजन की तलाश में वहाँ पहुँचा जहाँ देवी उमा तपस्या कर रही थी। देवी को देखकर सिंह की भूख और भी ज़्यादा बढ़ गई, परंतु देवी की तपस्या से उठने का इंतजार करते हुए वहीं बैठ गया। इस इंतजार में वह काफ़ी कमज़ोर हो गया। देवी जब तपस्या से उठी तो सिंह की दशा देखकर उन्हें दया आ गई और माँ उसे अपनी सवारी बना लेती है। इस प्रकार उसने भी तपस्या की थी, इसलिए देवी गौरी का वाहन बैल भी है और सिंह भी है। इस दिन सुबह महागौरी की पूजा के बाद घर पर नौ कन्याओं और दो बालकों को बुलाया जाता है। दो लड़कों को भोजन जरूर करवाना चाहिए, एक भैरव बाबा के लिए और दूसरा हनुमान जी के लिए। फिर कन्याओं को और बालकों की पूजा करने के बाद उन्हें हलवा पूरी और चने का भोग करवाना चाहिए। भोजन के बाद उन्हें उपहार देकर उनके पैर छूकर आशीर्वाद प्राप्त करना चाहिए। माता की भक्ति में शक्ति है। माँ अपने भक्तों पे सदैव अपना आशीर्वाद बनाए रखती है। हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। हमारे चैनल Om Gyan Sagar को सब्सक्राइब करें प्लीज़, वीडियो को लाइक और सभी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। माँ दुर्गा की आप सभी पर सदैव कृपा बनी रहे। नवरात्र की शुभकामनाएं। धन्यवाद।